सब्सक्राइब करें लिंक देता गया है लिंक दे क्लिक करके तुसी डाउनलोड कर सकते हो कि नाले इस तरह दे पेपर होर भी किसे क्लास दे दे हैं किसे भी सब्जेक्ट दे परापत करना चांदे हो तो साधी ओफीशल वेबसाइड है www.thepanjabiclass.com इते जाके तुसी सर्च करनी है अपनी कलास ते सब्जेक्ट दे बैठके खिलिक कर दे सारी तुसी रामना इसनों डाउनलोड कर सकते हो ते रामनाल बैठके पेपर अपना देख सकते हो सब शुरू कर दे हैं तेदा उत्तर है डी उपुरूत्तक सारे सो पढ़ दा हां पहला ए विकास ले एक माद्दें वजो कम करदा है बी ए पॉस्टिक तात्य परदान करदा है सी ए पाणी दी सप्लाई करदा है ठीक है जी सो अग्य है नमबर तिन फसली चक्कर लाहे वंद है सो थले चार आप्शना ने आंसर है डी याने की उपुरूत्तक सारे सूपर वले पढ़ दा हां ए कीट नुकसान नुक टाउन लई बी फसल दी सेहत उनुसुदारन लई सी मिट्टी दे कटावनुक टाउन लई ठीक है जी सो अग्य है नमबर चार इना विच्चो केड़ी पौदियां दी बमारी नहीं है सो थले चार आप्शना ने एदा अंसर है डी मलीरिया तो बच्चे ए याद रखी हो बेदे विच्च नहीं है लिख्या है एच्च कनफ्यूज न हो जाना ठीक है जी अग्य है नमबर पांच इकको केड़ विच्च विकल्प तोरते वाकवाक फसला अगाउंदी प्रिकरिया नूं की कहा जानदा है इनूं केंदे है फसली चक्कर याणि की आप्शन सी अग्य सही या गलत नमबर चे यूट्रोफिकेशन कारण जाल सरुतां विच आकसीजन दी कमी हो जानदी है जो जाल लई जानवरां दी मौत दा कारण बन दी है ए सही है ठीक है जी सही है गलत असना है ए सही है अग्य नमबर साथ एन पीकेदा पूरा रूप नाइट्रोजन फास्फोरस पोटाशियम खाद है ए वी सही है अग्य है नमबर अट बायो विस्तार कारण नुकसान दे रसाइना दे गाड़ा पन विच वदा हुदा है क्योंकि ए एक पदर पथर तो दुझे पथर तक लंगदा है यह वी सही है अग्य है नमबर नौ खादा खादा किसे खास फसल लई खास पॉस्टिक तातहान ए सही है अग्य है नमबर दस पारत विच नदीया आते नेरा दी संचाई लई वर्तो नहीं किती जानती ए गलत है किती जानती है सारे नू पता ही है ठीक है जी अग्या विर दित्ते के शब्दा विचों खाली थां परो ठीक है यह करना है नमबर ग्यारा मिट्टी विच बहुत ज्यादा लून कारण पैदा होन वाले मिट्टी परदूशन नू डैश किया जान्दा है उपर तड़को दते हो इन्हें अंसर इना चुलाब के पर नहान शो पहले दा है थारा करन नमबर बारा कनकदी कुंगी डैश दे करन फैल दि है यदा उत्तर है उकसीनिया ग्राम इन्स ल dessert करके फैल दी है नमबर तेरा डैश जमीन है जिँगे पॉद्या गाई जान दिहान इंदा उत्तर है खेत नमबर चौदा, पौद्या नूँ पानी दी सप्लाई नूँ डैश किया जानदा है, एदा उत्तर है सिंचाई, नमबर पंदरा, डैश ये ग्रीन हाउस परवावली जम्मेवार है, एदा उत्तर है कार्बन डैयोकसाइड, सो अगे है, हीठा दित्ते गए स्वाला दे सोड़ा, त्री यार दा की अर्थ है, त्री यार पहल कदमी दा उदेश विशव पद्दर ते त्री यार यार की कटाओ, मुड़ वर्तो अते रीसाइकल नू उत्शाहिद करना है, ता जो सुरुता अते समगरीदी पर वावशाली वर्तो द्वारा एक वदिया, पदार्थ चकर समाज दा निर्मान की ता जा सके, त्री यार रूंदे हैं, रीड्यूस, री यूस ते, रीसाइकल, यानि की पंजबी विचे, कटाओ, मुड़ वर्तो अते, रीसाइकल, अग्गे है नंबर स्तारा, कुपोशन तो कीपाव है, तेदा उत्तर है, कुपोशन एक गंबी अते, इस दा हवाला तिता जा सकता है, काट पोशन फारिएंदे पॉष्टिक, तात नाल मिलना, ज्यादा तर पोशन लोड द वद पॉष्टिक, तात, प्रापत करना है अगे है नमबर ठारा डीडीटी दा पूरा ना की है तो डीडीडीडी दा पूरा ना है डाइकलो डाइकलोरो डिप हैंट्री कलोरो थेन है काफी वर डाकर है तो एक कीट नाशक है जो खेती बाड़ी विच वरतिया जानता है सेयुक्त राष्ट ने उननिसो बतर विच डीडीडी दी वरतों से पबंदी लगा देती सी सेयुक्त राज तो बार दे देश अजेवी मुलेरिया फलावनवाले महशरां दे नरियंतर लें डीडीडीडी दी वरतों कर दे है अगे है नमबर उननी दो जैवें की इंदन दे नादसो उत्टर पुड़ा तेल अते कुदर्थी गैस जीवे किंदन दिव अर्नान नमबर वी जीरो वाधी वाधी अर्थ है इदा उत्टर रहें English medium वाले यां दे लिए ठीक है जी So by monthly exam November 2020 सारा कोई सेम है समाई के इंटेदा Marks ने भी So सब तो पहला multiple choice question Question number one Who is the father of green revolution of India Answer है B. MS. Swaminathan Number two What is the importance of soil for plants Answer है D. All of above A. It acts as a medium for growth It provides nutrition Number C. It supplies water Again number three Crop rotation is beneficial It answer है D. All of these यान की A. To reduce pest damage to improve crop health C. To decrease soil erasure Again number four Which of the following is not a plant disease Answer है D. Malaria Number five The practice of growing different crops in the same field alternatively is called C. Crop rotation So again है true and false Utero Fycation Lead to Depletion of oxygen content of water body Which causes death of Aquatic animals Answer है true Number seven Full form of N.P.K. is nitrogen Phosphorus potassium fertilizer Answer is true Number eight Biomagnification is characterized by increase in the concentration of harmful chemical as it passes from one tropic level to another True or false True or false The answer है true Number nine Fertilizer are nutric Specification for a particular crop Answer is true Number ten Rivers and canals are not used for irrigation in India Answer is false Okay Number Fill in the blanks from the given word So oopper एवर देते गए हान Inna दे विच्चों तुसी Fill in the blanks करने हान ठीक है जी Number 11 The soil produced Due to excessive salt in the soil is called dash Answer is Salinization Number 12 Rust of wheat is caused by Answer Pukina Grammins Number 3 Dash is a land where plants are cultivated Answer is field Number 14 Supply of water to plant Plants is called Irrigation Number 15 Dash Gas is responsible for greenhouse effect Answer is Carbon dioxide Agge hai Answer the following question Number 16 What is the meaning of 3R Answer The 3R initiative aims to promote 3R Reduce, reuse and recycle Globally so as to build a sound material cycle society through the effective use of resources and materials Number 17 What do you understand by Malnutrition Answer Malnutrition is a serious condition that happen when your diet does not contain the right amount of nutrients It means poor nutrition and can refer to undernutrition Not getting enough nutrition Overnutrition Getting more nutrition than needed So again number 18 What is the full form of DDT? Answer is Slabachy Salabachy Dichloropie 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 Deichloropie Ane曼 Deichloropie Some countries outside the United States still use DDT to control of mosquito that spread malaria. Number 19. Name two fossil fuels. Answer. Coal oil and natural gas are example of fossil fuels. Number 20. And last. What is meant by zero population growth? Answer. Zero population growth is the absence of population growth in which equal birth and death rate create a stable human. population. ठीक है जी? तो इस English medium वाले हैं लही दोने कपर हो गया है न? एक वरी फिर दाजन्दिया है हेटा description box जे वेचे इस paper दा link दिता गया है. क्लिक करके तुसी download कर लिके और आमनल बैटके पढ़ सकते हो. ठीक है जी? तो मिल दे हैं नवी वीडियो विच नवी जानकरी लेके ता तक लिए तन्वाद.